अस्सलाम वालेकुम। I am Doctor Shahid Raza, Assistant Professor, University of Education Lahore. आज का टॉपिक हमारा है memory. What is memory? अब एक और सवाल सामने आते हैं कि how do we encode information into memory. हम जो भी इंफॉर्मेशन हासिल कर रहे हैं, चाहे वो विजुअल है, चाहे वो ऑडिटरी है, साउंड से रिलेटेड है, सुनने से रिलेटेड है या देखने से रिलेटेड है, उस इंफॉर्मेशन को हम किस तरीके से एनकोड करें ताकि वो हमारी memory का पार्ट बन जाए और हमारे ब्रेन में रहे और फिर हम बाद में उसको बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल में ला सकें, यानी उसको प्रॉपर रिट्रीव कर सकें। तो ये एनकोडिंग प्रोसेस क्या है, किस तरीके से हम एनकोडिंग करेंगे, ये भी एक बड़ा अहम सवाल है। आपसे अगर ये पूछा जाए कि कल जो गुजर चुकी, कल सुबह जब आप उठे थे तो पहला वर्ड, पहला लफ्ज़ आपने क्या बोला था, ठीक है। अब मोस्टली क्या होता है कि हम इन सवालों का जवाब जो है वो हम रिकॉल नहीं कर पाते, यानी आपको याद नहीं होगा कि कल सुबह जब आप उठे थे तो आपने कौन सा पहला वर्ड बोला था, ठीक है। अब ये जो लैक ऑफ रिकॉल है ये इसलिए होता है कि इंफॉर्मेशन को हम प्रॉपर तौर पे एनकोड नहीं करते, यानी हम अपनी सिंपल वे में हम बात करें तो यानी एनकोडिंग मीन्स कि अपनी memory में उसको एंटर नहीं करते प्रॉपर जो उसका तरीका होना चाहिए। तो एनकोडिंग नहीं जानते, इसलिए वो इन्फॉर्मेशन चली जाती है, हमें याद नहीं रहता कि कल सुबह जब हम उठे थे तो उस वक्त पहला वर्ड हमने क्या बोला था, तो फेल हो जाते हैं एनकोडिंग करने के हवाले से। तो जैसे ही हम फेल होते हैं एनकोडिंग के हवाले से, इंफॉर्मेशन जितनी भी आ रही होती है, तो इससे क्या होता है कि हमें बहुत सारी चीज़ें जो है वो भूलना शुरू हो जाती हैं, हम याद नहीं रख पाते और फिर इसीलिए हमारे स्टूडेंट शिकायत करते हैं कि हमें चीज़ें याद नहीं रहती, हम भूल जाते हैं, समझ नहीं आती। तो उसके पीछे यही होता है कि आप एनकोडिंग ही नहीं की होती आपने। अगर प्रॉपर एनकोडिंग करेंगे तो आपकी memory का पार्ट बनेगी वो चीज़, चाहे वो विजुअल थी, चाहे वो ऑडिटरी थी, ठीक है ना, सुनने से ताल्लुक़ रखती थी या देखने से ताल्लुक़ रखती थी। तो एनकोडिंग करने के लिए एक चीज़ तो बड़ी ज़रूरी है और वो ये है, जितनी आप तवज्जो देंगे उतनी बेहतर एनकोडिंग होगी। Encoding requires attention. Attention means कि आप कितनी भरपूर तरीके से अटेंटिव हैं, आप तवज्जो दे रहे हैं किसी चीज़ को। अगर आप तवज्जो देते हैं किसी चीज़ की तरफ तो वो चीज़ आपको नहीं भूलती, वो एनकोडिंग प्रॉपर हो जाती है। तो कोई भी इंफॉर्मेशन जो आपको फर्स्ट मिल रही है उसके ऊपर आप जितना फोकस करेंगे तो उतना ही बेहतर होगा कि आप एनकोडिंग प्रॉपर करेंगे और डेफिनेटली वो फिर ट्रांसफ़र होगी from sensory memory towards working memory and from working memory towards long term memory, जहाँ वो हमेशा के लिए रहेगी और फिर आप रिट्रीव भी कर पाएंगे उसको। ये जो एनकोडिंग है इसका प्रोसेस क्या होता है? दो तरह के हैं इसके प्रोसेस, यानी आप प्रॉपर एनकोड करना चाहते हैं तो एक तो कहलाता है ऑटोमेटिक प्रोसेस टू एनकोड और दूसरा होता है एफर्टफुल प्रोसेसिंग टू एनकोड। यानी एक तो ऑटोमेटिक हो जाएगी, आप कोई भी चीज़ देख रहे हैं, कहीं भी जा रहे हैं, कोई भी चीज़ सुन रहे हैं, तो उसमें आपको एफर्ट लगाने की ज़रूरत नहीं है। ऑटोमेटिक जो है वो एक प्रोसेस है जिससे वो एनकोडिंग हो जाती है। अभी मैं मिसालें भी आपको दूंगा, क्लियर हो जाएगा आपको। दूसरी होती है जहां आप मेहनत करते हैं थोड़ी सी और एफर्ट लगाते हैं, और ये जो एफर्टफुल प्रोसेसिंग है ये कहाँ रिक्वायर्ड होती है, ये भी आपको मिसालें दूंगा। देखिए, हम जिस एनवायरनमेंट में रहते हैं तो बहुत सारी चीज़ें हम अटेंड करते हैं, चाहे वो विजुअल हैं, चाहे वो ऑडिटरी हैं, सुनने से ताल्लुक़ रखती हैं या देखने से ताल्लुक़ रखती हैं। तो ज़रूरी नहीं होता कि हम, आप देखते होंगे कि हर वक्त अटेंटिव रहें, हर बात पे तवज्जो दें, हर साउंड पे तवज्जो दें, हर विजुअल इमेज पे तवज्जो दें जो देख रहे हैं। लेकिन कितनी चल रही होती हैं रोज़ाना, विजुअलाइज भी कर रहे हैं आप सारी चीज़ों को, आप सुन भी रहे हैं बहुत सारी चीज़ें, लेकिन हर एक बात के ऊपर तवज्जो नहीं दे पाते, लेकिन फिर भी एनकोडिंग हो जाती है। और ये जो एनकोडिंग हो जाती है जिसमें आप एफर्ट नहीं लगा रहे होते, तो इसे कहते हैं ऑटोमेटिक एनकोडिंग। जैसे आप मसलन मैं आपको मिसाल देता हूँ कि आप सड़क से घर की तरफ जा रहे हैं या आपका फ्लैट है, तो आप क्या करते हैं कि फ़्लैट से ऊपर जा रहे हैं, नीचे से तो बिल्डिंग की तरफ जा रहे हैं, अपने रूम जो आपका है उसके डोर की तरफ जा रहे हैं, तो आपको ये जो प्रैक्टिस है उसके ज़रिए आप वहाँ तक पहुँच जाते हैं। ज़रूरी नहीं होता कि आप उसकी सीढ़ियाँ जो है वो गिनना शुरू कर देंगे और आप आपका डिस्टेंस जो है वो मेज़र करना शुरू कर देंगे कि कितना डिस्टेंस है, कितनी जो है वो स्टेयर्स हैं। वो आपके माइंड में एक ऑटोमेटिक प्रोसेसिंग हो जाती है, इनकोडिंग हो जाती है, और आप वहाँ से सड़क से जो है वो गाड़ी से उतर के तो वहाँ से आप अपने रूम के जो डोर है वहाँ तक पहुँच जाते हैं। तो ये इसमें कितनी चीज़ें याद करने की ज़रूरत थी, मेमोराइज़ करने की ज़रूरत थी, कुछ भी नहीं थी। एफर्ट लगी, कोई एफर्ट नहीं लगी, एक रूटीन वर्क था, डेली का आप कर रहे हैं और एनकोडिंग हो रही है, आपको पता है कि आपने कहाँ जाना है, कहाँ आपका घर है, किस फ्लैट पे है और किस स्टोरी पे है, तो वहाँ पे आप उस फर्स्ट फ्लोर है, सेकंड फ्लोर है, थर्ड फ्लोर है, वहाँ तक पहुँच जाते हैं ऑटोमेटिक तरीके से। ये चीज़ें आपकी memory का पार्ट बन रही हैं। इस एनकोडिंग प्रोसेस को कहते हैं ऑटोमेटिक एनकोडिंग प्रोसेस, ठीक है, जहाँ पे आपको ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं है। और ये बेसिक रूट होता है जिसके बारे में आप को मालूम हो जाता है और आप वहाँ तक पहुँच जाते हैं। So this is called automatic processing. Automatic processing encoding information with little conscious awareness और एफर्ट, यानी आपको बहुत ज़्यादा कॉन्शियस अवेयरनेस और एफर्ट की ज़रूरत नहीं होती, बस थोड़ी सी इंफॉर्मेशन आपको, थोड़ी सी कॉन्शियस अवेयरनेस और एफर्ट आपको चाहिए होती है जिससे आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाती है और प्रॉपर एनकोड हो जाता है। दूसरी, इसकी जो प्रोसेस था उसे कहते हैं एफर्टफुल प्रोसेसिंग। जो एफर्टफुल प्रोसेसिंग है उसके लिए क्या है कि आपको थोड़ी मेहनत करने की ज़रूरत होती है, ठीक है। नहीं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आप देख पा रहे होते हैं और सुन रहे होते हैं, तो वहाँ पे आप प्रॉपर जहाँ तक अटेंशन नहीं देते, प्रॉपर तवज्जो नहीं देते, क्लोजली उसके ऊपर गौर नहीं करते, तो कॉन्शियस एफर्ट नहीं लगाते, तो वो आपके ब्रेन में नहीं जाती, वो आपकी memory का पार्ट नहीं बनती सही तरह से, और फिर उसका ख़तरा होता है कि वो भूल जाते हैं आप जाते हैं। जैसे एक स्टूडेंट क्लास में बैठा है और वो तवज्जो नहीं दे रहा टीचर के लेक्चर की तरफ जो वो पढ़ा रहे टॉपिक, तो ऑटोमेटिक प्रोसेसिंग के ज़रिए तो यहाँ पे इंफॉर्मेशन आपको नहीं मिलेगी प्रॉपर तरीके से। यहाँ पे आपको फिर एफर्टफुल प्रोसेसिंग चाहिए, यहाँ पे आपको तवज्जो चाहिए, यहाँ पे आपको अटेंशन चाहिए। तो जितनी अटेंशन आप ज़्यादा देंगे उतना ही ज़्यादा चांस होगा कि चीज़, वो लेक्चर, वो कंटेंट, वो टॉपिक जो पढ़ाया जा रहा है, डिस्कस किया जा रहा है, आपसे शेयर किया जा रहा है, वो आपकी memory का हिस्सा बन सकता है। तो एंगेजिंग जितनी ज़्यादा होगी उतना ही प्रोसेस ये बेहतर होगा एनकोडिंग का। तो इसे कहा जाता है एफर्टफुल प्रोसेसिंग, ठीक है। आप किताब उठाते हैं, कोई भी मटेरियल है, आप एग्ज़ाम के लिए तैयारी कर रहे हैं, तो आप उसमें जितना मेहनत लगाते हैं, जितनी तवज्जो देते हैं, जितना कॉन्शियसली अवेयर होते हैं, जितनी अटेंशन आप उस पर पे कर रहे होते हैं, तो उतना ही ज़्यादा चांस होता है कि इन्फॉर्मेशन स्टोर हो जाएगी और फिर बाद में रिट्रीव भी आप कर लेते हैं। इस तरह की जो एनकोडिंग है इसे कहा जाता है एफर्टफुल प्रोसेसिंग, जिसमें आप एफर्ट लगा रहे होते हैं, जिसमें आप मेहनत कर रहे होते हैं। और इसी तरह से डिफरेंट फैक्ट्स याद करते हैं, डिफरेंट नेम्स आप याद करते हैं, डिफरेंट टास्क जो है वो अपने जहन में रखते हैं, तो ये सारे का सारा एफर्टफुल प्रोसेसिंग कहलाती है। अभी हम बात कर रहे थे sensory memory के हवाले से एनकोडिंग प्रोसेस की, तो अब हम बात करेंगे working memory या short term memory के हवाले से अगर आपने एनकोडिंग करनी है इन्फॉर्मेशन की तो वो कैसे करेंगे। यानी sensory memory में जो इन्फॉर्मेशन आपके पास आ चुकी है उसको आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं बेहतरीन एनकोडिंग के ज़रिए अगली नेक्स्ट स्टेप में, जिसे आप working memory कहते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि जैसे हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि कोई भी चीज़ आप देखते हैं या सुनते हैं तो हमारा जो ब्रेन है वो एक ब्रीफ सेंसरी इमेज रिटेन कर लेता है और इस इमेज को कहा जाता है sensory memory, ठीक है, जो हम डिस्कस कर चुके हैं। मसलन कोई भी फ़ोटोग्राफ आप देखते हैं थोड़ी देर के लिए तो उसकी डिटेल इमेज जो है, उसकी शेप क्या थी, फ़ोटोग्राफ कैसा था, तो वो थोड़ी देर के लिए इंफॉर्मेशन आपके माइंड में रहती है, जिसे हम कह सकते हैं for a few hundred milliseconds, और इसे कहा जाता है आइकॉनिक स्टोर, आई आइकन जिसे बोलते हैं, आइकन, तो यहीं से है आइकॉनिक स्टोर।
इसके बाद हम बात करेंगे कि जो working memory है, सेकंड सिस्टम ऑफ memory, इसमें भी आपको प्रॉपर एनकोडिंग की ज़रूरत होती है, क्योंकि हमारे बहुत से डे टू डे लाइफ में जितने भी इम्पोर्टेंट फंक्शन हैं वो चल रहे होते हैं और वहाँ हमें ज़रूरत होती है कि बहुत सारी इंफॉर्मेशन हम अपने पास उसको रखें। तो working memory के लिए प्रॉपर एनकोडिंग ज़रूरी होती है। working memory क्या है? Working memory है short term memory store that can hold five to nine items at once, यानी एक वक्त में पाँच से नौ आइटम्स जो है वो स्टोर कर सकती है ये working memory. और अगर आप प्रॉपर रिहर्सल नहीं करते, which is very important point to understand, जो भी आपके पास इंफॉर्मेशन आई है एक टाइम में पाँच से नाइन आइटम्स जो आपने uh, आपके पास uh, मिले हैं आपको, जो विजुअलाइज किया था या आपने उसको सुना था, तो इसको अगर आप प्रॉपर रिहर्सल नहीं करते इसके बारे में तो ये भी फिर चली जाती है, तो ये भी आप भूल जाते हैं। इसी तरह से अगर आप देखें तो एशियंट ग्रीक फिलासफर जो है वो रिकग्नाइज करते थे इसकी value of rehearsal in memory, कि जितना आप रिहर्सल करेंगे, जितना आप चीज़ों को रिहर्स करेंगे, उतना ज़्यादा आपका memory सिस्टम होगा। इसी तरीके से कुरान पाक जब हिफ्ज़ किया जाता है तो आप देखते हैं कि बार बार रिहर्सल की जाती है, बार बार रिहर्सल की जाती है, रिपीट किया जाता है और फिर आपको वो हिफ्ज़ हो जाता है। तो इसकी बड़ी अहमियत है। जितनी अच्छी रिहर्सल होगी आपकी तो उतना अच्छा चांस होगा कि आपका वर्किंग working memory से प्रॉपर एनकोडिंग होगी और फिर आपकी long term memory का वो पार्ट बनेगी इंफॉर्मेशन। और रिहर्सल को अगर हम डिफ़ाइन करना चाहें तो हम कह सकते हैं कि rehearsal is a conscious repetition of information in an attempt to make sure the information is encoded. अब हम बात करते हैं कि short term memory या working memory से अगला जो स्टेप हमारा है जो long term memory कहलाती है, तो उसमें कोई भी इंफॉर्मेशन आप किस तरीके से प्रॉपर एनकोड कर सकते हैं, यानी ट्रांसफ़र करेंगे कोई भी इंफॉर्मेशन विजुअल या ऑडिटरी working memory से long term memory की तरफ। तो इसमें जैसे हम बात कर रहे थे कि यहाँ पर रिहर्सल की ज़रूरत होती है और बहुत ज़बरदस्त रिहर्सल चाहिए होती है आपको, एफर्टफुल रिहर्सल चाहिए होती है आपको, ताकि चीज़ें बेहतरीन तरीके से आपकी long term memory का पार्ट बन जाएं। और long term memory हमारे memory सिस्टम है जिसमें हम इंफॉर्मेशन को होल्ड करते हैं जो प्रीवियसली हमने इकट्ठी की होती है और जो हमें चाहिए होती है कि बाद में जब ज़रूरत हो तो वहाँ हम उसको रिट्रीव कर पाएँ और उसका इस्तेमाल कर पाएँ। तो जितनी अच्छी रिहर्सल आप करेंगे, एलेबोरेटिव रिहर्सल भी होती है, मेंटेनेंस रिहर्सल भी होती है, तो रिहर्सल ही से आप इंफॉर्मेशन को हासिल करके प्रॉपर एनकोड करके long term memory का हिस्सा बना सकते हैं।
तो आखिर में मैं आपको बताना चाहूँगा कि एनकोडिंग जब आप कर रहे होते हैं या आप करना चाहते हैं जिससे आप इंफॉर्मेशन को देर तक याद रख सकें और अपने memory का हिस्सा बना सकें, तो उसमें दो तीन चीज़ें बड़ी ज़रूरी हैं जहन में रखना। एक है कि अच्छी एनकोडिंग के लिए ऑर्गेनाइजेशन बड़ी ज़रूरी है। देखिए, ऑर्गेनाइजेशन क्या है कि किस तरीके से आप इंफॉर्मेशन को ऑर्गेनाइज करते हैं, यानी एनकोडिंग कर रहे हैं और अपने एनकोडिंग सिस्टम को एनहांस करने के लिए, ज़्यादा पावरफुल बनाने के लिए, इंफॉर्मेशन को ज़्यादा देर तक long term memory का हिस्सा रखने के लिए आप जिस चीज़ की ज़रूरत होती है उसे कहा जाता है ऑर्गेनाइजेशन। और ऑर्गेनाइज करना बहुत ही ज़रूरी होता है। इससे चीज़ें बड़ी बड़ी क्लियर हो जाती हैं और फिर देर तक आप उसको याद रख सकते हैं। इसकी मिसाल ये है कि आपको अगर कहा जाए कि आप मेमोराइज़ करें लिस्ट ऑफ वर्ड्स, ठीक है, और वर्ड्स क्या है? Fox, bear, Italy, France, rabbit, Spain, mouse. एक दफ़ा फिर सुनिए, ये वर्ड्स हैं, आपसे कहा जा रहा है कि इसको मेमोराइज कीजिए। Fox, bear, Italy, France, rabbit, Spain, mouse. तो यहाँ पे क्या होगा कि आप ऑर्गेनाइजेशन करेंगे और ऑर्गेनाइजेशन में आप डिफरेंट कैटेगरीज जो है वो अपने माइंड में बना लेंगे। जैसे दो कैटेगरीज आप इसमें बना सकते हैं, जितने भी वर्ड्स मैंने अभी बोले हैं। एक कैटेगरी है कि एनिमल्स की कैटेगरी है, जैसे फॉक्स है, जैसे बियर है, जैसे रैबिट है, जैसे माउस है। और दूसरी कैटेगरी आप बना लेंगे जैसे यूरोपियन कंट्रीज़ की, जिसमें फ्रांस है, जिसमें इटली है, जिसमें स्पेन है। तो दो कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया आपने इन सारे वर्ड्स को सुनने के बाद। ये एनकोडिंग कर रहे हैं आप, डिफरेंट वर्ड्स को सुन रहे हैं या पढ़ रहे हैं और अपने माइंड में प्रॉपर एनकोडिंग कर रहे हैं, ऑर्गेनाइजेशन कर रहे हैं और ऑर्गेनाइज करते जा रहे हैं चीज़ों को, और कैटेगरीज बना के आप ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। एक एनिमल की कैटेगरी है और दूसरी यूरोपियन कंट्रीज़ की। तो इस तरीके से आप चीज़ों को मेमोराइज़ करते हैं, चीज़ों को याद रखते हैं और अपनी memory का हिस्सा बनाते हैं। तो बुनियादी बात यह है कि एनकोडिंग में ऑर्गेनाइजेशन का इस्तेमाल जो है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। दूसरी बात इसमें वो है स्कीमाज। स्कीमाज ये है कि आप डिफरेंट स्कीम्स बना लेते हैं। कॉग्निटिव साइकोलॉजिस्ट जो है उन्होंने डिफरेंट स्ट्रक्चर्स जिसको स्कीमाज कहा जाता है उसको आइडेंटिफाई किया। इन स्कीमाज के ज़रिए आप चीज़ों को अंडरस्टैंड करते हैं और महफूज करते हैं और अपनी long term memory का हिस्सा बनाते हैं। और जितना ज़बरदस्त आप स्कीमा सेट करेंगे उतना बेहतर जो है आप चीज़ों को अपनी यादाश्त का हिस्सा बना पाएंगे, memory का हिस्सा बना पाएंगे, इंफॉर्मेशन को बेहतरीन तरीके से आप महफूज कर पाएंगे।
आपको अगर कहा जाए कि आप याद करिए कि जब भी आप किसी कॉलेज में गए थे, स्कूल में गए थे, या यूनिवर्सिटी के क्लासरूम में गए थे, तो फ़र्स्ट टाइम जब आप वहाँ पहुँचे थे तो आपने किस तरीके से उसको परसीव किया था? यानी आपने वहाँ पे जो सिटिंग अरेंजमेंट थी, वहाँ पे जो चेयर्स थी, वहाँ पे जो क्लासरूम का माहौल था, वो सारा का सारा आपने बताना है। तो इसके लिए आप डिफरेंट स्कीमास जो है वो बनाते हैं। यानी आपके पहले जो एक्सपीरियंस था इस क्लासरूम में जाने से पहले डिफरेंट क्लासरूम्स में आप गए होंगे, किसी और स्कूल में गए होंगे, किसी और अदारे से आप जो है ना वहाँ पे विज़िट किया होगा, तो वो जो स्कीमाज आपके जहन में हैं उससे रिलेट करते हैं आप इसको। जैसे ही ये रिलेट करते हैं तो आपका जो एक्सपीरियंस होता है उससे आप चीज़ों को महफूज कर लेते हैं अपनी memory में और ब्रेन का पार्ट बना लेते हैं। तो स्कीमास को हम कह सकते हैं कि नॉलेज बेसिस होते हैं ये, कि जो आपका प्रायर एक्सपोजर है किसी भी चीज़ से रिलेटेड, आपके जो एक्सपीरियंसेस हैं सिमिलर किसी भी हवाले से, उसके हवाले से जो नॉलेज बेस है उसको आप डिज़ाइन करते हैं, फिर उसी को इस्तेमाल करके आप फिर कनेक्शन बनाते हैं और फिर चीज़ों को अंडरस्टैंड करते हैं और अपनी memory का पार्ट बनाते हैं। तो ये कुछ इंफॉर्मेशन थी memory के हवाले से, types of memory के हवाले से, प्रोसेस ऑफ memory के हवाले से, और ख़ास तौर पर हम इंफॉर्मेशन को जो हासिल करते हैं उसको किस तरीके से बेहतरीन एनकोड कर सकते हैं स्टार्ट से लेके एंड तक, यानी तीनों मराहिल में, sensory memory में, working memory में और long term memory में। I think आपको आज का लेक्चर बहुत अच्छा लगा होगा, काफ़ी इन्फॉर्मेशन आपको मिली होगी। Thank you so much. Next किसी और टॉपिक के साथ हाजिर होंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।